हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। आज मेरे किचन में दो लीटर दूध से बहुत ढेर सारी रेसिपी बनकर तैयार होंगी। तो आइए देखें हम इसे कैसे बनाते
मॉर्निंग में जब हम दूध फ्रिज से निकालते हैं तो उसकी मलाई एक बाउल में इकट्ठा करते जाएँगे और सात से दस दिनों तक स्टोर करने के बाद उसे एक बड़े बर्तन में ले लेंगे और कलची से ऐसे चलाते रहेंगे कि ये राउंड फॉर्म में एक ही डायरेक्शन में चलाते रहेंगे और हम दो से पाँच ही मिनट में देखेंगे कि पहले ये टाइट फॉर्म में आएगा, उसके बाद धीरे धीरे इससे पानी निकलने लगेगा और जब पानी निकलने लगे तो और इसमें गुलठियाँ बनने लगें तब हम इसमें थोड़ा पानी डालेंगे। और ये देखिए अब थोड़ा सा butter निकलने लगा है और पानी अलग होने लगा है। अब इसमें पानी डालेंगे और पानी डालते ही ये देखिए मक्खन बन गया और मक्खन को हम ऐसे इसमें से निकालेंगे। अब हम आधे का मक्खन बनाएँगे और आधे का घी। और घी मक्खन बनाने के लिए देखिए हमने इसे अलग बर्तन में ले लिया है। आधे मक्खन का butter बनाएँगे और आधे का घी। इसके लिए हम एक बाउल में पानी लेंगे, उसमें मक्खन को डालकर अच्छे से मैश करेंगे जिससे कि इसका butter milk पूरा निकल जाए और ये क्लीन butter हमें मिल जाए। और इस, इसे अच्छे अच्छे से मैश करते करते ये देखिए हमने बहुत अच्छा मक्खन निकाल लिया है। अब इसे एक अलग प्लेट में ले लेंगे और इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे जिससे कि butter सॉल्टी butter तैयार होगा और थोड़ी सी हल्दी जिससे कि इसको कलर मिलेगा। और अगर आप अनसॉल्टेड butter बनाना चाहते हैं तो आप इसमें नमक ना डालें और न, ऐसे ही इसको एक अच्छे से क्लीन बाउल डब्बे में स्टोर कर लें। और अब इधर butter milk को हम गैस पर रख देंगे, उसमें डालेंगे थोड़ा दूध और थोड़ा सा नींबू का रस जिससे कि वो फट के पनीर के फॉर्म में आ जाएगा। और दूसरी तरफ़ हमने butter को बड़े बर्तन में रख दिया है पकने के लिए जिससे कि ये पककर घी के फॉर्म में आ जाए। butter milk अब पनीर बनने के लिए तैयार है। अब इसे हम चाहें तो मलमल के कपड़े से छान लें, नहीं तो हम ये छन्नी से भी छन जाती है क्योंकि ये थोड़े से मोटे फॉर्म में होती है। अगर हमको इसकी सॉलिड पनीर चाहिए हो तो हम इसमें दूध ज़्यादा डालेंगे तो वो पनीर अच्छी बन, पनीर बन के तैयार हो जाएगी। और हमें ऐसी ही चाहिए थी इसलिए हमने तो बहुत थोड़ा सा दूध डाला था। और अब हम इसे साफ़ पानी से धुल लेंगे और धुल कर हम इसकी एक रेसिपी बनाएँगे जो कि अभी हम आप, आपको आगे दिखाते हैं। और इसकी कई प्रकार की रेसिपी बनती है। अगर आप चाहें तो इसको दूध में पकाकर बर्फ़ी बना सकते हैं। हम तो आज इसके पराठे बनाएँगे। आप इसकी सब्ज़ी बना सकते हैं, भुर्जी बना सकते हैं। butter milk से भी आप आलू की सब्ज़ी बना सकते हैं और कढ़ी बना सकते हैं।
जो आपको जो भी पसंद हो वो बना सकते हैं। और इसका जो पानी बचता है उसे हम चावल में डालें या रोटी बनाने के लिए आटा गूँथ लें हम उसे भी यूज़ कर लेते हैं। वो उसमें भी बहुत से पौष्टिक तत्व होते हैं। इधर देखिए, हमारा घी बनकर तैयार हो गया है। ये डेढ़ के जी से कम घी नहीं है फ्रेंड्स। तो हमारा जो पंद्रह दिन का दूध था, उससे हमारी कितनी रेसिपीज़ तैयार हो गई। और ये जो बचा हुआ है, इसे चीनी मिल के पनीर से हम बनाएँगे पराठे, जिसके लिए एक कप आटा और इसमें थोड़े से मैश्ड आलू और पनीर में थोड़ा सा दूध डालकर इसको ग्राइंड कर लेंगे, उसे मिला लेंगे। इसमें थोड़ी सी हल्दी, नमक और हरी धनिया, हरी मिर्च, हरी अदरक और बारीक कटे लहसुन अदरक और अजवाइन, हींग और थोड़े से आमचूर पाउडर मिलाकर हम इसका एक डब बना लेंगे और इसके पराठे बनाएँगे। और हमें इसमें बेसन का स्वाद बहुत पसंद है, इसलिए हमने थोड़ा सा भी बेसन भी ऐड किया है। और ये देखिए हमने डब बनाकर इसके पराठे बनाने शुरू कर दिए हैं और इसके पराठे बहुत ही सॉफ्ट और क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं और जो कि बहुत ही टेस्टी पराठे लगते हैं। तो देखा फ्रेंड्स, हमने दो लीटर दूध से कितनी रेसिपीज़ बनाई और उसका पूरा यूज़ कर लिया।
फ्रेंड्स देखा हमने दो लीटर दूध से कितनी रेसिपीज़ बनाकर तैयार करी। दो लीटर दूध अगर हम दस दिन भी सेव करते हैं तो दो लीटर दूध का हमारा टू थाउज़ेंड के टू थाउज़ेंड एबव पैसे लग जाते हैं। लेकिन देखिए हमने उससे ढाई सौ ग्राम पनीर और डेढ़ के के जी घी निकाला और उससे पनीर निकाल कर भी हमने रेसिपी बनाई। इससे कई प्रकार की रेसिपीज़ बनकर तैयार होती हैं। जैसे कि आप पनीर भुर्जी बना सकते हैं, पराठे तो हमने बना के दिखाए ही। इसकी बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी बनाकर तैयार की जा सकती है। और अगर आप चाहें तो इसकी आलू में दही वाले आलू बनाकर तैयार किए जा सकते हैं और इस butter milk से कढ़ी बनाई जा सकती है। अगर आप गर्मियों में butter milk पीना चाहें तो इसका छाछ भी बनाकर पिया जा सकता है। सो फ्रेंड्स, और इस, अगर हम पनीर बनाते हैं तो इसका जो पानी बचता है उसे हम चावल पकाते समय यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि चावल बहुत ही सफ़ेद और खिले खिले बनकर तैयार होंगे। अगर हम इससे आटा गूँथें तो रोटी बहुत ही मुलायम और पौष्टिक बनकर तैयार होगी। तो देखा फ्रेंड्स, दो लीटर दूध से हमने कितनी रेसिपीज़ बनाई और आगे ऐसी रेसिपीज़ देखने के लिए देखने के लिए हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल को फॉलो करें और अपने कमेंट्स हमें ज़रूर दें। अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।